प्रिय विद्यार्थियों, मैं डॉक्टर इकबाल सह आचार्य इतिहास विभाग, राजकीय महाविद्यालय झालावाड़। आज हम चर्चा करेंगे असहयोग आंदोलन की, जो कि एक जनव्यापी आंदोलन था और इस आंदोलन के कारण क्या थे, इस आंदोलन के अंतर्गत कौन सी घटनाएँ क्या हुई, इसमें इसका कार्यक्रम क्या था और इसके परिणाम क्या निकले और इस आंदोलन का महत्व हमारे स्वतंत्रता आंदोलन में क्या रहा। जहाँ तक हम बात करेंगे बीसवीं सदी का जो दूसरा दशक का अंतिम वर्ष है, यानी 1919, भारतीय जनता के लिए निराशा और शोक का वर्ष था। जनता उम्मीद लगाए बैठी थी कि प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद अंग्रेजी हुकूमत उसके लिए कुछ करेगी, लेकिन रॉलट एक्ट, जलियांवाला बाग कांड और पंजाब में मार्शल लॉ ने उनकी सारी उम्मीदों पर पानी फेर दिया। जनता समझ गई कि अंग्रेजी हुकूमत सिवा दमन के उसे और कुछ ना देगी। मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार जो कि उन्नीस सौ उन्नीस में लागू किए गए, उनका मकसद भी दोहरी शासन प्रणाली को लागू करना था, न कि जनता को कोई संवैधानिक राहत देना। इससे भी असंतोष उभरा और मुसलमानों को भी महसूस होने लगा कि अंग्रेजी हुकूमत ने उन्हें धोखा दिया है। प्रथम विश्व युद्ध में मुसलमानों का सहयोग लेने के लिए अंग्रेजों ने तुर्की के प्रति उदार रवैया अपनाने का वादा किया था, परंतु युद्ध समाप्ति के दौरान वे इस वादे से मुकर गए। इस प्रकार 1919 में परिस्थितियाँ ऐसी बनी कि महात्मा गांधी को एक राष्ट्रव्यापी आंदोलन शुरू करने के लिए बाध्य होना पड़ा और भारत का यह पहला व्यापक जनसंघर्ष श्री मोहनदास करमचंद गांधी के नेतृत्व में चला था। श्री गांधी प्रथम विश्व की समाप्ति से पहले तक ब्रिटिश साम्राज्य के सहयोगी रहे थे। 1914 में जब ब्रिटेन ने जर्मनी के खिलाफ युद्ध की शुरुआत की थी, तब गांधी जी ने कहा था कि साम्राज्य की हिस्सेदारी हमारा लक्ष्य है, हमें योग्यता अनुसार अधिक से अधिक कष्ट उठाना चाहिए और साम्राज्य की रक्षा के लिए अपनी जान तक दे देनी चाहिए। साम्राज्य नष्ट हो जाएगा तो उसके साथ हमारी अभिलाषाएँ खत्म हो जाएंगी। अतः साम्राज्य की रक्षा के लिए सहयोग देना स्वराज्य प्राप्ति का सरलतम मार्ग है। 1919 के मॉन्टफोर्ट सुधार अधिनियम के समर्थन में यंग इंडिया में 31 दिसंबर 1919 में गांधी जी ने लिखा कि सुधार कानून और उसके साथ की गई घोषणा ब्रिटिश जनता की इंसानियत का घोतक है। वह अब भारतीयों के साथ न्याय करना चाहती है। हमारा कर्तव्य नहीं है कि हम इन सुधारों की आलोचना करें, हमें तो इन्हें सफल बनाना चाहिए। महायुद्ध की समाप्ति पर सरकार ने गांधी जी को युद्ध कार्य में की गई सहायता और सेवा के लिए केसरे हिंद की उपाधि से विभूषित किया, लेकिन इसके तुरंत बाद ही गांधी जी के सामने ब्रिटिश साम्राज्य का वास, साम्राज्यवाद का वास्तविक स्वरूप प्रकट हुआ। ब्रिटिश नौकरशाही की दमनकारी नीति ने उन्हें तुरंत ही अंग्रेजी साम्राज्य का कट्टर दुश्मन बना दिया और वे भारतीय राजनीति में कूद पड़े। 1920 का असहयोग आंदोलन गांधी जी के इसी अनुभव का परिणाम था। गांधी जी की प्रेरणा से कांग्रेस ने 1920 में कलकत्ता में हुए एक विशेष अधिवेशन में असहयोग पर प्रसिद्ध प्रस्ताव अपनाया। इस प्रस्ताव ने सिफारिश की कि सरकारी उपाधियों का त्याग किया जाए, विधानमंडलों, कानून की कचहरियों एवं सरकारी शिक्षण संस्थाओं का बायकाट किया जाए तथा आगे चलकर करों की अदायगी बंद कर दी जाए। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का उद्देश्य अब सभी कानूनों एवं शांतिपूर्ण साधनों द्वारा स्वराज्य की प्राप्ति निर्धारित किया गया। इस प्रकार पहले के संवैधानिक साधनों का स्थान अब कानूनी एवं शांतिपूर्ण साधनों ने ले लिया। अधिवेशन के मुख्य प्रस्ताव में खिलाफत संबंधी अन्याय का संक्षेप में वर्णन करते हुए पंजाब में हुए अत्याचारों के लिए कहा गया था कि कांग्रेस का मत है कि जब तक इन दो अन्यायों का प्रतिकार नहीं होगा, राष्ट्रीय प्रतिष्ठा कायम रखने और ऐसी घटनाओं की पुनरावृत्ति को रोकने का एक ही प्रभावकारी उपाय है और वह है स्वराज्य की स्थापना। असहयोग प्रस्ताव स्वीकृत हो गया, परंतु उसे प्रबल बहुमत नहीं मिल सका। श्री सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने कहा कि असहयोग आंदोलन को राष्ट्रीय कार्यक्रम के रूप में स्वीकार नहीं किया जा सकता, क्योंकि जनता पारस्परिक हिंसा और घृणा द्वारा आपस में असहयोग कर रही है। महात्मा गांधी ने संपूर्ण देश का दौरा किया अली बंधुओं के साथ और उन्होंने अपने सिद्धांतों का व्यापक प्रचार किया और जनता में नई आशा का संचार उन्होंने कर दिया। उन्होंने पूरे देश के अंतर्गत, दौरे के अंतर्गत सैकड़ों सभाओं में भाषण दिया और राजनीतिक कार्यकर्ताओं से मुलाकात की, उनसे बातचीत की। पहले महीने में ही हज़ारों छात्रों ने एक आंकड़े के अनुसार नब्बे हज़ार सरकारी स्कूलों को छोड़ दिया और राष्ट्रीय स्कूलों में भर्ती हो गए। अगले ही माह दिसंबर 1920 के नागपुर कांग्रेस अधिवेशन में गांधी जी की असहयोग योजना पूर्ण बहुमत से स्वीकार कर ली गई। मुस्लिमों ने भी असहयोग आंदोलन में शामिल होने का निश्चय किया, क्योंकि वे अंग्रेजों से उनकी टर्की के प्रति नीति से संतुष्ट नहीं थे। खिलाफत कमेटी ने असहयोग आंदोलन को देश भर में फैलाने में सहायता की। विद्यार्थियों, अब हम चर्चा करेंगे कि असहयोग आंदोलन के कारण क्या थे। महात्मा गांधी ने असहयोग के कारणों का उल्लेख करते हुए कहा, मुसलमानों के साथ ब्रिटिश सरकार ने टर्की और खिलाफत के मामलों में विश्वासघात किया है, उसने पंजाब का अपमान किया है, जनता की इच्छा के खिलाफ भी सरकार उस पर ज़बरदस्ती हुकूमत कायम करना चाहती है और पंजाब में अपने किए गए कुकर्मों पर पश्चाताप करने तक का नाम नहीं लेती। प्रधानतः निम्नलिखित कारणों ने ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध असहयोग आंदोलन छेड़ने की पृष्ठभूमि बनाई। सबसे पहला कारण है प्रथम विश्व युद्ध का प्रभाव। प्रथम महायुद्ध में अत्यधिक खर्च वहन करने से भारत की आर्थिक दशा बहुत खराब हो गई। मुद्रा स्फीति के कारण वस्तुओं के दाम बहुत बढ़ गए थे, जनसाधारण के कष्ट भी बहुत अधिक बढ़ गए। युद्धोत्तर काल की ब्रिटिश नीति से भारतीय अत्यंत नाराज थे, क्षुब्ध थे। युद्ध के बाद आत्मनिर्णय के सिद्धांत के अनुसार कुछ नए राज्यों की स्थापना हुई तथा चीन एवं मध्य पूर्व के देशों में राष्ट्रीयता की भावना का संचार हुआ। इस प्रभाव से भारत भी न बच सका। भारत के लोग नई स्थिति में अपना उपयुक्त स्थान खोजने लगे। ऐसे ही समय महात्मा गांधी ने भारत के राष्ट्रीय आंदोलन को एक नई गति प्रदान की।
दूसरा कारण था महामारी। अभी भी हम एक महामारी के दौर से गुजर रहे हैं और उस समय भी, यानी लगभग सौ साल की बात हम करें, सौ साल पहले, तो उस समय भी प्लेग और इन्फ्लुएंजा की महामारी फैली हुई थी और साथ ही हमारे देश की जनता अकाल से पीड़ित थी। अकाल से पीड़ित जनता के प्रति, महामारी से पीड़ित जनता के प्रति ब्रिटिश सरकार का रवैया बहुत ही उपेक्षापूर्ण रहा और वो भी इस आंदोलन का एक कारण बना। अब हम बात करते हैं तीसरे कारण की, और वह था सरकार का दमन चक्र। एक और तो सरकार ने जनता को राजनीतिक सुधारों का आश्वासन दिया तथा दूसरी ओर घोर दमनकारी कानून बनाकर राष्ट्रीय आंदोलन को कुचलने में कोई कसर नहीं छोड़ी। चौथा कारण था मॉन्टफोर्ट सुधारों में से असंतोष। अभी मैंने बताया था आपको कि 1919 में ब्रिटिश सरकार ने भारत संवैधानिक कानून पारित किया था मॉन्टफोर्ट सुधार, लेकिन भारतीयों की आशाओं के अपेक्षा के हिसाब से इसमें सुधार जो चाहिए थे वो नहीं मिले और 1919 के सुधारों ने जनता को संतुष्ट करने के बजाय उसकी आशाओं पर पानी फेर दिया और इसलिए भी एक आंदोलन की ज़रूरत महसूस हुई। इसके बाद हम लेंगे रॉलेट एक्ट, जो कि एक महत्वपूर्ण कारण था असहयोग आंदोलन को शुरू करने का। तो सन अट्ठारह उन्नीस सौ अट्ठारह ईस्वी में ब्रिटिश सरकार ने सर सैडनी रॉलेट की अध्यक्षता में एक कमेटी ये जाँच करने के लिए नियुक्त की कि भारत में किस प्रकार और किस हद तक क्रांतिकारी आंदोलन संबंधी षड्यंत्र फैले हुए हैं और उनका मुकाबला करने के लिए कैसे कानूनों की ज़रूरत है। कांग्रेस ने 1918 के दिल्ली अधिवेशन में रॉलेट बिल का विरोध किया और कहा कि यह अत्यंत प्रतिक्रियावादी है और यदि रॉलेट कमेटी की सिफारिशों को स्वीकार किया गया तो शासन सुधारों को व्यवहारिक रूप देने में कठिनाइयाँ पैदा हो जाएँगी। उदारवादियों तथा समाचार पत्रों ने भी इन बिलों का विरोध किया। श्री सी वाई चिंतामणि ने लिखा है कि इन दोनों विधेयकों का विरोध परिषद के गैर सरकारी भारतीय सदस्य, निर्वाचित सदस्य, नामजद सदस्य सबने समान रूप से किया, पर सरकार अपनी बात पर अड़ी रही और तनिक भी विचलित नहीं हुई। इस एक्ट के द्वारा सरकार राजनीतिक आंदोलन तथा राज्य के खिलाफ किसी भी कार्य का दमन कर सकती थी तथा बिना मुकदमा चलाए किसी भी व्यक्ति को बंदी बना सकती थी। इसने गांधी जी को असहयोग आंदोलन करने के लिए प्रेरित किया। रॉलेट एक्ट के विरोध में महात्मा गांधी ने देशव्यापी हड़ताल का आह्वान किया। सारे देश में शांतिपूर्ण हड़ताल हुई, जिसमें हिंदू और मुसलमानों ने समान रूप से भाग लिया। असहयोग आंदोलन शुरू करने का एक अन्य कारण था जलियांवाला बाग हत्याकांड। प्रिय विद्यार्थियों, आप जलियांवाला कांड के बारे में जानते होंगे। 13 अप्रैल 1919 को जनरल डायर ने जलियांवाला बाग की शांत सभा में, जो कि अमृतसर में आयोजित हो रही थी, में लोगों पर गोलियों की बौछार कराई, जो तभी समाप्त हुई जब सैनिकों के कारतूस समाप्त हो गए। गांधी जी ने तत्कालीन वायसराय की वापसी की मांग की और कहा कि हत्याकांड के लिए उत्तरदायी व्यक्तियों को सजा दी जाए। पंजाब के संबंध में श्री एनी बेसेंट लिखती हैं कि सर माइकल ओ डायर के कठोर और दमनकारी शासन उस, उनके अत्याचारी भर्ती के तरीकों और उनके ज़बरदस्ती वसूल किए गए युद्ध सहायता धन तथा तमाम राजनीतिक नेताओं के ऊपर किए गए उनके अत्याचारों ने असंतोष में जलते हुए अंगारों को सिर्फ़ ढांक रखा था, जो ज्वाला में फूट पड़ने के लिए तैयार थे। आंदोलन का एक अन्य कारण था खिलाफत आंदोलन। खिलाफत आंदोलन की ओर से सरकार की उदासीनता तथा टर्की के साथ मित्र राष्ट्रों के दुर्व्यवहार के कारण भारत के मुसलमान भी अंग्रेज़ों से कुपित हो उठे थे और वो भी एक आंदोलन के लिए तैयार थे। उपरोक्त घटनाओं से गांधी जी अत्यधिक प्रभावित हुए और उन्होंने असहयोग आंदोलन को चलाने का निश्चय कर लिया। अब हम चर्चा करेंगे विद्यार्थियों कि असहयोग आंदोलन का कार्यक्रम क्या था। तो गांधी जी के नेतृत्व में असहयोग आंदोलन 20 अगस्त 1920 से शुरू हुआ, यानी लगभग आज से हम बात कर रहे हैं पूरे 100 साल असहयोग आंदोलन को शुरू हुए, 100 साल पहले ये शुरू किया गया था। यह आंदोलन भारत के स्वाधीनता संग्राम का एक महान कदम था। असहयोग आंदोलन का उद्देश्य यह था कि ब्रिटिश भारत की जो भी राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक संस्थाएँ हैं उन सब का बहिष्कार कर दिया जाए और इस प्रकार सरकारी मशीनरी को बिल्कुल ठप कर दिया जाए। असहयोग आंदोलन के प्रस्ताव के अनु, अन, अनुसार आंदोलन का कार्यक्रम दो भागों में विभाजित था, एक निषेधात्मक पक्ष, दूसरा रचनात्मक। निषेधात्मक पक्ष के अंतर्गत सरकारी वैतनिक तथा अवैतनिक पदों और उपाधियों का त्याग के लिए कहा गया। दूसरे, सरकारी समारोह तथा उत्सवों का बहिष्कार किया जाए। तीसरा, सरकारी और अर्ध सरकारी स्कूल और कॉलेजों का बहिष्कार किया जाए। चौथा, सरकारी अदालतों का बहिष्कार किया जाए। पांचवा, 1919 के अधिनियम के अंतर्गत होने वाले चुनावों का बहिष्कार किया जाए। छठा, सैनिक सेवाओं में भर्ती का बहिष्कार जो कि मेसोपोटामिया आदि के लिए हो रही थी उसका बहिष्कार हो। सातवां, विदेशी माल का बहिष्कार किया जाए। आठवां, स्थानीय संस्थाओं के मनोनीत सदस्यों का अपने पदों से त्यागपत्र। उपरोक्त निषेधात्मक कार्यक्रम के अलावा कार्यक्रम का रचनात्मक पक्ष भी था, जिसमें निम्न बातें मुख्य थीं। पहला, राष्ट्रीय स्कूलों और कॉलेजों की स्थापना की जाए। दूसरा, पारस्परिक विवाद तय करने के लिए निजी पंचायतों, अदालतों का उपयोग किया जाए। तीसरे, बड़े पैमाने पर स्वदेशी का प्रचार किया जाए। चौथा, हथकरघा और बुनाई उद्योग का जीर्णोद्धार किया जाए। और पांचवा, हिंदू मुस्लिम एकता व अस्पृश्यता का निवारण किया जाए। और साथ ही उस समय ये भी कहा गया कि तिलक जयंती जो है बनाने का, मनाने का निर्णय लिया गया। और साथ ही ये कहा गया कि जो है कांग्रेस के सदस्यों की को जोड़ने का काम भी इसके अंतर्गत किया जाए। तो ये कार्यक्रम था असहयोग आंदोलन का, जो कि कुछ जो चीज़ें हमें करनी चाहिए उसके बारे में बता रहा था और कुछ चीज़ें जो लोगों को नहीं करनी थी उसके बारे में बताया जा रहा था। अब हम बात करेंगे आंदोलन के दौरान क्या घटनाएँ घटित हुई और आंदोलन की प्रगति क्या रही। आंदोलन का सूत्रपात गांधी जी ने अपने केसरे हिंद के पदक को वापस देकर किया। सेठ जमनालाल बजाज ने अपनी राय बहादुर की उपाधि तथा ऑनरेरी मजिस्ट्रेसी छोड़ दी। जगह जगह पर हजारों विद्यार्थियों द्वारा सरकारी स्कूलों और कॉलेजों का बहिष्कार किया गया। जैसा कि अभी मैंने पहले बताया था कि लगभग नब्बे हज़ार छात्रों ने सरकारी स्कूलों को इस दौरान छोड़ दिया था। इन विद्यार्थियों के अध्ययन हेतु आंदोलन के नेताओं द्वारा राष्ट्रीय शिक्षण संस्थाओं की स्थापना की गई, जिसमें बिहार विद्यापीठ पटना, गुजरात विद्यापीठ अहमदाबाद, काशी विद्यापीठ, Bengal national university Calcutta, Jamia Millia Delhi, Tilak Vidyapeeth Maharashtra आदि के नाम प्रमुख हैं। इसमें बंगाल नेशनल कॉलेज के जो है प्राचार्य सुभाष चंद्र बोस को नियुक्त किया गया था। पंजाब में भी बड़े पैमाने पर शिक्षा का बहिष्कार किया गया और सबसे ज़्यादा बहिष्कार बंगाल में हुआ था, बंगाल के बाद पंजाब। और अदालतों के बहिष्कार संबंधी कार्यक्रम के अंतर्गत देश के अनेक प्रमुख वकीलों द्वारा वकालत छोड़ दी गई। इन वकीलों में बंगाल के देशबंधु चित्तरंजन दास, पंजाब के लाला लाजपत राय, उत्तर प्रदेश के मोतीलाल नेहरू व जवाहरलाल नेहरू, गुजरात में वल्लभ भाई पटेल व विठ्ठल भाई पटेल, पूना में नरसिंह चिंतामणि केलकर, मध्य भारत में डॉक्टर मुंजे व अभ्यंकर, बिहार में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, मद्रास में राजगोपालाचार्य, सत्यमूर्ति व टी प्रकाशम के नाम उल्लेखनीय हैं। आंदोलन में मुस्लिम नेताओं ने भी सक्रिय भाग लिया, जिनमें अली बंधु, डॉक्टर अंसारी, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद आदि के नाम प्रमुख थे। विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार किया गया और लोगों ने चरखा काटना शुरू किया। मादक पदार्थों के विरुद्ध भी आंदोलन हुआ, जिसमें सरकार को बहुत आर्थिक क्षति उठानी पड़ी। इसके अलावा 1919 के अधिनियम के अंतर्गत बनी व्यवस्थापिका सभाओं का भी बहिष्कार किया गया, लेकिन इस कार्यक्रम में आंदोलन को विशेष सफलता नहीं मिल सकी, क्योंकि राजभक्त और अवसरवादियों ने इस मौके का लाभ उठाया और कौंसिलें उनसे भर गईं। अब हम बात करेंगे आंदोलन के दमन की। सरकार ने आंदोलन को दबाने के लिए पूरी शक्ति से काम लिया, जिसके फलस्वरूप अनेक हिंसात्मक घटनाएँ हुई। सन 1920-21 के इस आंदोलन में लगभग पचास हजार से भी ज़्यादा व्यक्ति हंसते हंसते जेलों में बंद हो गए। श्री कौली किंकर दत्त ने लिखा है कि चूँकि पचास हजार व्यक्ति राजनीतिक कैदी थे, अतएव जेल ने अपना डर खो दिया तथा जेल जाना तमगा यानी प्रतिष्ठा का चिन्ह बन गया। जनसाधारण में राजभक्ति की परंपरागत भावना जगाने के की व्यर्थ आशा में ब्रिटिश सरकार प्रिंस ऑफ वेल्स को भारत बुला लाई, लेकिन उनके बम्बई आगमन के दिन पूरे भारत में हड़ताल मनाई गई।
तथा जब उन्होंने भारत की प्रांतीय राजधानियाँ देखी, तब उन्हें अधिकतर परित्यक्त सड़कों यानी खाली सड़कों से गुजरना पड़ा। इस प्रकार 1921 का वर्ष भारत के स्वतंत्रता संग्राम के इतिहास में एक स्मरणीय सीमा चिन्ह है। इस देशव्यापी हड़ताल को देखकर नौकरशाही का पारा चढ़ गया। अतः सरकार ने क्रिमिनल लॉ अमेंडमेंट एक्ट के अंतर्गत एक घोषणा की और कांग्रेस तथा खिलाफत के स्वयं सेवकों की सभाओं को गैर कानूनी करार दे दिया। इस घोषणा के अंतर्गत अनेक लोगों को गिरफ्तार किया गया। सितंबर 1921 तक श्री चित्तरंजन दास, मोतीलाल नेहरू, लाला लाजपत राय, मौलाना आज़ाद और गांधी जी के अलावा सभी मुख्य नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया। इस समय कुल गिरफ्तार लोगों की संख्या लगभग साठ हज़ार थी, लेकिन जनता का उत्साह कम होने का नाम नहीं ले रहा था। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद लिखते हैं कि जब से भारत का ब्रिटेन के साथ संबंध स्थापित हुआ था, उसके इतिहास में जनता का शौक तथा उत्साह इस सीमा तक पहले कभी नहीं पहुंचा था। जनता के उत्साह के संबंध में पंडित नेहरू ने भी अपनी पुस्तक जवाहरलाल नेहरू अब ऑटोबायोग्राफी में लिखा है कि किशोर और नवयुवक पुलिस की गाड़ियों में जा बैठते उतरने से इनकार कर देते। पुलिस और जेल अधिकारी इन असाधारण घटनाओं से चकित और की कर्तव्य विमूढ़ हो रहे थे। 1921 में अहमदाबाद अधिवेशन में व्यक्तिगत तथा सामूहिक सविनय आंदोलन के शुरू करने का निर्णय लिया गया। कांग्रेस ने महात्मा गांधी को अपना अधिनायक मनोनीत किया। तो 1922 के फरवरी माह में गांधी जी ने वायसराय के पास इस आशय का एक पत्र लिखा कि यदि एक सप्ताह के अंदर सरकार अपनी नीति में परिवर्तन की घोषणा नहीं कर देती है तो बारडोली में सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू कर दिया जाएगा। वायसराय ने सारी गड़बड़ियों के लिए कांग्रेस को जिम्मेदार ठहराया, अतः गांधी जी ने बारदोली में सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू करने का निश्चय कर लिया। विद्यार्थियों तो इस प्रकार ये था असहयोग आंदोलन का कार्यक्रम और उसकी प्रगति अब और उसका दमन। अब इसके बाद में आंदोलन का स्थगन और उसके परिणाम और उसका महत्व क्या है, इसकी चर्चा हम अपने अगले वीडियो में करेंगे। धन्यवाद।